जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हर दिन की तरह आज भी एक security guard के लिए Vacancy लेके आया हूँ। तो आज का जो Vacancy जो है बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है आप लोग के लिए, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज जान लेते हैं आज का क्या-क्या Vacancy है। सबसे पहले तो आपका Field Officer का Vacancy है, दूसरा है Supervisor का Vacancy है और तीसरा है आपका जो है Lady Guard के लिए Vacancy है। तो जितना भी Lady Guard है आप लोग डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। और दूसरा गार्ड का भी Vacancy ओपन है। तो बहुत अलग-अलग सी जगह पे Vacancy है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो चलते हैं डिटेल्स वाइज हम आपको समझाएंगे क्या-क्या चीज़ आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगा। वीडियो जो है बिना स्किप करते हुए देखिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपका Field Officer के लिए, तो Field Officer के लिए जो भी अप्लाई करना चाहता है और उनको जो है अच्छा एक ज्ञान होना चाहिए, एक security के बारे में अच्छा एक ज्ञान होना चाहिए उनको। सबसे पहले तो क्या है कि पहले का एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। और security कोर्स जो है, अलग-अलग सी कोर्स जो है उनके पास में डिप्लोमा होना बहुत ज़रूरी है। असिस्टेंट Security Officer का कोर्स होना बहुत ज़रूरी है और एसओ Security Officer का कोर्स वो भी करके आना ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो सिविल से जो आना चाहता है ये कोर्स होना बहुत ज़रूरी है। जो एक्स आर्मी है तो उसका कोर्स का कोई ज़रूरत नहीं है, तो उनकी security सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, उसी से उनका जो है भर्ती हो सकता है। तो जो भी एक्स आर्मी है भर्ती होना चाहता है, एक सिपाही रैंक से लेकर आपको जेसीओ रैंक तक अपॉर्चुनिटी है। तो बहुत बड़ा एक ऑफर है आपके लिए, आप क्वालिफाई है तो आप आ सकता है। तो बाकी हम बताएंगे आपका जो है कैटेगरी क्या क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले तो क्या है, जो भी Field Officer के लिए अप्लाई करेंगे सबसे पहले उनके पास में क्या है, जो एक्स आर्मी होगा तो सबसे पहले उनके पास में पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक पासबुक होना चाहिए, क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, उनकी पीपीओ का कॉपी होना चाहिए, बाकी उनका डिस्चार्ज बुक का एक कॉपी होना चाहिए। और security का जो किया हुआ है एक्सपीरियंस का जो है उनका एक सर्टिफिकेट मिलता है, वो भी हमारे पास में देना है। तो ये सब चीज़ जो है लेके आइए, आप अप्लाई कीजिए, ज़रूर आपको मिलेगा। आपकी क्वालिटी है, आप एबिलिटी है, आप इंक्वायरेंस है, हंड्रेड परसेंट आपको job मिलेगा। तो सिविल पर्सन जो भी अप्लाई करना चाहता है तो उनके लिए मैंने बताया गया है पहले भी। तो सबसे पहले तो क्या है, जो भी सिविल पर्सन अप्लाई करना चाहता है वो अपना एएसओ का कोर्स किया होना चाहिए, असिस्टेंट ऑफिसर का कोर्स किया हुआ होना चाहिए, या तो एसओ Security Officer का कोर्स किया हुआ होना चाहिए। और बाकी आपका फायर सर्टिफिकेट आपको पास में बहुत मैंडेटरी है, आपको ये चीज़ होना चाहिए। या फायर डिप्लोमा लिया हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कहीं से आपको फायर कोर्स का सर्टिफिकेट होना आपको बहुत ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ जो है देखते हैं, फिर उसके बाद में आपको सिलेक्शन किया जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट। और Supervisor की पोस्ट भी बहुत खाली है हमारे पास में। जो भी Supervisor इंटरव्यू के लिए आता है तो प्रॉपरली इंटरव्यू नहीं कर पाता है। जो भी हमारे पास में इंटरव्यू के लिए आता है Supervisor पोस्ट के लिए, वो कंप्लीट कैपेबिलिटी नहीं होता है। तो मिनिमम उनका पाँच साल का जॉब एक्सपीरियंस होना चाहिए security guard के अंदर पे। फिर उसके बाद में आपका जो है क्वालिफिकेशन मिनिमम जो है टेन पास होना चाहिए, उसकी क्वालिफिकेशन मिनिमम टेन पास होना चाहिए। उनके पास में भी PAN card, Aadhaar card, bank passbook, qualification certificate, extra जो भी आपने कोर्स किया है या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मिला है, किसी का एप्रिसिएशन सर्टिफिकेट मिला है, ये सब चीज़ जो है लेके, कोई भी कोर्स एक्स्ट्रा जो किया हुआ है वो सब लेके हमारे पास में आइए, आपका इंटरव्यू कीजिए। आप यहाँ से इंटरव्यू क्रैक करेंगे तभी जाके आपको जॉब मिलेगा। तो Supervisor के लिए भी अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है, आप लोग बिल्कुल अप्लाई कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट आपको जॉब मिलेगा। तो नेक्स्ट चलते हैं लेडी security guard. तो लेडी security guard के लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये होता है, बहुत सारे लेडीज़ आता है गार्ड करने, गार्ड ड्यूटी करने के लिए, तो उनको उनके पास में एक्सपीरियंस नहीं होते हैं। तो आप लोग जब जॉब के लिए, इंटरव्यू के लिए जब आते हो तो उस टाइम पे आपको थोड़ा कुछ security के बारे में नॉलेज होके आना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा कुछ security के बारे में नॉलेज होके आना बहुत ज़रूरी है। आप थोड़ा प्रिपेयर करके आइए। आप इंटरव्यू के लिए आ रहा है, आप कौन सी ड्यूटी के लिए आ रहे हैं, हॉस्पिटल ड्यूटी के लिए आ रहा है, तो हॉस्पिटल के बारे में, एक हॉस्पिटल में एक लेडी security guard, उनकी कर्तव्य क्या है, उनकी काम क्या है, वो चीज़ जान के आइए, तभी जाके आपको क्या है इंटरव्यू क्रैक कर पाएंगे। तो प्लीज़ आप लोग जितना भी Lady Guard है, आप लोग इंटरव्यू करने के लिए आ रहा है तो ये सब चीज़ जो है प्रिपेयर करके आइए। और हाइट जो है मिनिमम, उनका हाइट जो है मिनिमम आपको होना चाहिए फाइव पॉइंट टू से ऊपर, हाइट मिनिमम फाइव पॉइंट टू से ऊपर। और दूसरा क्या है, आपका जो भी डॉक्यूमेंटेशन है, PAN card, Aadhaar card, bank passbook आपके नाम पे होना चाहिए, क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट और एक्स्ट्रा कोई सर्टिफिकेट आपके पास है वो भी आप लेके आ सकता है। दोस्तों चलिए नेक्स्ट है आपका ट्रैफिक मार्शल। ट्रैफिक मार्शल ऐसा ड्यूटी है जो आप लोगों ने देखा होगा, बड़े बड़े जो कंस्ट्रक्शन होता है उस कंस्ट्रक्शन साइट में ट्रैफिक ज़्यादा रहता है, तो वहाँ पे जो ट्रक चलता है, जो भी गाड़ियाँ वहाँ पे जो काम करता है, चलता है, आगे पीछे बहुत चलता है, तो उनको क्या है डायरेक्शन देना है। तो लाल वाला एक झंडा भी देखा होगा, तो उसे स्टॉप करने के लिए, तो ये सब चीज़ जो है वहाँ पे एक job है ट्रैफिक कंट्रोलर, जो ट्रैफिक मार्शल बोलते हैं हम लोग। तो ये job के लिए भी क्या है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो बहुत अच्छा खासा पेमेंट है उनके लिए भी। तो एक गार्ड से भी ज़्यादा पेमेंट मिलता है। आपका ट्रैफिक के बारे में थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। तो उसके लिए भी मैंने वीडियो डाला है, आप लोग ज़रूर देखिए, उस वीडियो में ज़रूर मिलेगा। तो पिछले का मैंने जो वीडियो बनाया है ट्रैफिक कंट्रोल जो है एक कंस्ट्रक्शन साइट में किस तरीके से करना पड़ता है, तो आप लोग उसमें से ज़रूर मिलेगा। तो देखिए, तो आप अप्लाई करना मत भूलिए। तो नेक्स्ट और चलते हैं वेरियस प्लेसेस। आपकी job जो है, आपकी job जो है बहुत अलग-अलग जगह पे बहुत Vacancy है। सबसे ज़्यादा Vacancy है Guwahati लोकल साइट में, बहुत ज़्यादा Vacancy है। Field Officer का Vacancy है, Supervisor का Vacancy है, Lady Guard का Vacancy है, ट्रैफिक कंट्रोलर जो होता है ट्रैफिक मार्शल का भी Vacancy है। और नेक्स्ट आपके पास में है बरपेटा साइड में जो भी लेडीज़ है, अच्छा जानकारी है security के बारे में, जो भी नॉलेज है, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। आप लोग मेरा जो वीडियो है उसकी लिंक पे आप अप्लाई कीजिए, उसमें अप्लाई टू लिंक करके लिखा हुआ है, उसमें क्लिक कीजिए। आप अपने मोबाइल में आपका डाटा भरिए, फिर उसके बाद भेज दीजिए। ये जल्दी से जल्दी आप लोग अप्लाई कीजिए और बहुत अर्जेंट रिक्वायरमेंट है। तो हॉस्पिटल में जो भी ड्यूटी कर रहा है उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कंस्ट्रक्शन साइट है उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग अप्लाई कीजिए, आपका ज़रूर job मिलेगा। हमारे जो कंपनी है, बार-बार आप लोग फ़ोन करके आते हो कि सर आपकी कंपनी जो है कहाँ पे है, क्या है। तो हमारे जो कंपनी जो है security एजेंसी है, उस एजेंसी के अंदर पे आपको बहुत सारा लड़का लड़की हमारा security guard के लिए Vacancy है, आप लोग ज़रूर अप्लाई कीजिए। मेरा वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है उसके अंदर पे लिंक है, उस लिंक पे आप लोग अप्लाई करना ना भूलें। तो इसी के साथ में आज मेरा टॉपिक जो है समाप्त हुआ। मेरा वीडियो जो है अच्छा लगे ज़रूर सब्सक्राइब करना ना भूले और दूसरा आपको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। जो भी इमरजेंसी या अर्जेंट इमीडिएटली जो भी कमेंट चाहिए तो आपको ज़रूर सुपर thanks देना ना भूले। सुपर thanks ज़रूर दीजिए, आपकी कमेंट पर आपको इमीडिएटली आपको रिप्लाई मिल जाएगा। जाते जाते एक और मैं बात करना चाहता हूँ आप लोगों से, आप लोगों से एक शेयर करना चाहता हूँ। मेरा वीडियो जो है आपके लिए बहुत फ़ायदा है, एक फ्री में आपको ट्रेनिंग मिल रहा है। ये एक एजुकेशन चैनल है। इस एजुकेशन चैनल के अंदर पे आपको अलग-अलग तरीका का ट्रेनिंग आपको, अ, मिलेगा, आपको बहुत नॉलेज मिलेगा। और दूसरा क्या है, सबसे ज़्यादा फ़ायदा क्या है, आपको job मिल रहा है, बिना पैसा का आपको job मिल रहा है।
आप मेरा मेंबरशिप होंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको जॉब भी मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपके फ्रेंड सर्कल जो काम नहीं कर रहा है, घर में बैठा हुआ है, उनको दीजिए और वो कम से कम यहाँ पे अप्लाई करके जॉब कर सकता है। थैंक यू, जय हिंद।